आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे एनएमडीसी में आई हुई नई वैकेंसी के बारे में, जहां पे दोस्तों ऑल ओवर इंडिया के फ्रेशर्स Candidate जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो क्या क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, क्या इंपॉर्टेंट डेट है, एग्जाम कब होगा, लास्ट डेट क्या है, फॉर्म कैसे फिलअप करना है, क्या एग्जामिनेशन पैटर्न होगा, कहाँ पे एग्जामिनेशन होगा, किस लैंग्वेज में Paper होगा, सारी डिटेल जो है मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो बने रहिए आप हमारे साथ। चैनल पे अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आता हो जरूर लाइक और शेयर करें। सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बता दें जो एनएमडीसी है ये एक नवरत्न कंपनी है, काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पे पैकेज वगैरह मिलता है, मिनिस्ट्री ऑफ स्टील के अंतर्गत यहाँ पे आती है। और यहाँ पे दोस्तों बात किया जाए तो यहाँ पे जो है फ्रेशर्स Candidate और एक्सपीरियंस Candidate दोनों के लिए वह है वैकेंसी आ रखी है। तो यहाँ पे दोस्तों आईटीआई और डिप्लोमा दोनों Candidate जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर मैं डिप्लोमा की बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे एमसीओ ग्रेड थ्री के लिए जो है यहाँ पे diploma in mechanical engineering, then दोस्तों डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के Candidate जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बाकी पोस्ट दोस्तों जैसे फील्ड अटेंडेंट हो गया, मेंटेनेंस असिस्टेंट हो गया, यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज आप देख सकते हैं। यहाँ पे आईटीआई के Candidate जो है एलिजिबल हैं, वेल्डर के, फिटर के, मशीनिस्ट के, motor mechanics, diesel mechanics, auto electrician, electrical Candidate जो है फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो नंबर ऑफ वैकेंसीज वगैरह होगी, आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज यहाँ पे आई हुई हैं। Then दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, इनिशियली जो है आपको यहाँ पे ट्रेनिंग में रखा जाएगा। ट्रेनिंग के दौरान जो है आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे परमानेंट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हम सैलरी की भी बात करेंगे, कितनी सैलरी जो है आपको दी जाएगी ट्रेनिंग के दौरान, और ट्रेनिंग होने के बाद जो है कितनी सैलरी दिया जाएगा और क्या एज लिमिट रखा गया इसके बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले एज लिमिट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो एज लिमिट रखी गई है अठारह से लेकर तीस साल के Candidate जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बाकी रिलैक्सेशन जैसे कि एस सी एस टी को पाँच साल दिया जाता है, O B C N C L को जो है तीन साल दिया जाएगा अगर आपके पास सर्टिफिकेट वगैरह है तो। Then दोस्तों अगर बात किया जाए यहाँ पे सैलरी वगैरह की, तो यहाँ पे जो आईटीआई वाली पोस्ट है फील्ड अटेंडेंट के लिए, जो ट्रेनिंग के दौरान पहले बारह साल यानी पहले बारह महीने जैसे कि आपको बात की जाए तो पर मंथ जो है अठारह हज़ार पर मंथ मिलेंगे एक साल तक। इसके बाद दोस्तों छः महीने के बाद जो अठारह हज़ार पाँच सौ मिलेंगे। आपका जो है डेढ़ साल में जो है ट्रेनिंग यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। तो इसके बाद जो है आपका यहाँ पे जो पे स्केल हो जाएगा, आप जो है परमानेंट हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो है आपका अठारह हज़ार एक सौ से लेके इकतीस हज़ार आठ सौ पचास तक के ग्रेड पे में आपका सैलरी रहेगा। इसी तरह दोस्तों बात किया जाए जो मेंटेनेंस असिस्टेंट वाले पोस्ट हैं उनके लिए भी स्टाइपेंड सेम रखा गया है, लेकिन यहाँ पे जो बेसिक पे है अठारह हज़ार सात सौ से लेके बत्तीस हज़ार नौ सौ चालीस यहाँ पे रहेगा। इस तरह दोस्तों बात किया जाए जो डिप्लोमा वाले Candidate हैं उनको उन्नीस हज़ार पर मंथ दिया जाएगा और उन्नीस हज़ार नौ सौ जो है छः महीने बाद दिया जाएगा। इसके बाद जो है उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेके पैंतीस हज़ार चालीस जो है इनका सैलरी स्केल का बेसिक पे रहेगा। ये हो गया दोस्तों सैलरी रिगार्डिंग, एज लिमिट के रिगार्डिंग। अब बात करते हैं फॉर्म कब से अप्लाई करना है। तो दोस्तों फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको जो स्टार्टिंग डेट है वो दस फरवरी दो हज़ार बाईस रखी गई है। दस फरवरी दो हज़ार बाईस के बाद ही जो है आप फॉर्म को यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। अभी जो है इसका लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है, आपको हमारे चैनल में सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, इसलिए जो दोस्तों हम जो है पहले इन्फॉर्मेशन लेके आए हैं। तो ये जो दोस्तों इसकी लास्ट डेट रहेगी आपका दो मार्च दो हज़ार बाईस यहाँ पे रखा जाएगा।
दो मार्च 2022 से पहले जो आप फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। Then दोस्तों फॉर्म को कैसे फिलअप करना है इसका एक वीडियो सेपरेट मैं अपलोड करूंगा, जहां पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है पूरा स्टेप बताऊंगा, तो आप जो है वो वीडियो मिस मत कीजिएगा। अभी जो है इसके एग्जामिनेशन पैटर्न के रिगार्डिंग बात कर लेते हैं, उससे पहले हम यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी कितना लिया जा रहा है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन फ़ी जो है एक सौ पचास रुपये का रखा गया है। अगर आप एस सी एस टी हैं, पी डब्ल्यू डी हैं, एक्स सर्विसमैन हैं या डिपार्टमेंटल Candidate हैं तो आपको कोई भी एप्लीकेशन फ़ी वगैरह नहीं लिया गया है। यहाँ पे दोस्तों जो पेमेंट है आपको यूपीआई के थ्रू, क्रेडिट कार्ड के थ्रू, ऑनलाइन नेट बैंकिंग के थ्रू जो है आप कर सकते हैं। तो फॉर्म को कैसे फिलअप करना है उसका वीडियो जो है सेपरेट अपलोड करने वाला हूँ, आप जो है उसको थोड़ा सा इंतजार कीजिए। दस तारीख के बाद जो है आपको वीडियो आपको अपलोड हो जाएंगे, आप जो है चैनल पर डेली विजिट कीजिए। अब यहाँ पे दोस्तों मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए रिटन टेस्ट होगा, फिजिकल एबिलिटी टेस्ट होगा। फिजिकल एबिलिटी टेस्ट दोस्तों यहाँ पे जो है जो फील्ड अटेंडेंट हैं उनके लिए सिर्फ होगा। बाकी दोस्तों जो अदर पोस्ट वाले Candidate हैं, जैसे कि बात किया जाए मेंटेनेंस असिस्टेंट के लिए, तो यहाँ पे जो है इनका जो है स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग भी हमारे चैनल में वीडियो अपलोड है, आप जो है जाके देख सकते हैं किस प्रकार का स्किल टेस्ट यहाँ पे लिया जाएगा। अगर आप चाहेंगे दोस्तों नंबर ऑफ कमेंट और व्यू वगैरह ज़्यादा होंगे तो मैं जो है एक सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा कि स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग। बस आप लोग का सहयोग चाहिए, जितना हो सके वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों जो पैटर्न रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दो स्टेज का टेस्ट है। पहला टेस्ट दोस्तों फर्स्ट लेवल टेस्ट है जो रिटन टेस्ट होगा हर एक Candidate के लिए। दूसरा दोस्तों यहाँ पे जो है ट्रेड टेस्ट होगा, तो इसके रिगार्डिंग वीडियो जो अपलोड है, अगर आप चाहेंगे तो और भी वीडियो अपलोड हो जाएगा। अब Paper का लैंग्वेज दोस्तों यहाँ पे तीन लैंग्वेज में Paper रहेगा, हिंदी, इंग्लिश, कन्नड़। और Paper का जो लैंग्वेज तो आपको मालूम चल गया, Paper जो है आपका ओ एम आर बेसिस होगा। जी हाँ दोस्तों, ऑप्टिकल मार्क रिकग्निशन जो होता है उसके बेसिस पे जो है होगा। कंप्यूटर बेसिस यहाँ पे एग्जामिनेशन नहीं लिया जा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ पर रखा जाएगा, तो दोस्तों ये एग्जामिनेशन सेंटर के रिगार्डिंग अभी बात नहीं किया गया। जब आप इसका फॉर्म फिलअप करोगे तब जो है वहाँ पे बताया जाएगा, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि आपका हैदराबाद में जो इसका एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे जो फील्ड अटेंडेंट है उनके लिए क्या पैटर्न रहेगा। तो जनरल नॉलेज से जो है दोस्तों सत्तर क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन जो है न्यूमेरिकल रीजनिंग से क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। ये जो है फील्ड अटेंडेंट के लिए हो गया। अब बाकी पोस्ट के लिए बात की जाए जैसे मेंटेनेंस असिस्टेंट के लिए जो डिप्लोमा वाले Candidate हैं उनके लिए, तो यहाँ पे देख सकते हैं उनके सब्जेक्ट से रिलेटिंग जो है थर्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जनरल नॉलेज से और न्यूमेरिकल एबिलिटी से फिफ्टी ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। तो ये इस प्रकार जो है यहाँ पे दोस्तों आपका हो चुका है। अब यहाँ पे सेकंड स्टेज जाने के लिए आपको जो है मिनिमम तो फिफ्टी मार्क्स लेके ही आने हैं, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है। बाकी एस टी एस टी को चालीस मार्क्स और O B C N C L को जो है पैंतालीस मार्क्स लेके आने हैं, तब जाके वो सेकंड लेवल टेस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। ये होने के बाद दोस्तों जिसके मार्क्स ज़्यादा रहेंगे उनको जो है यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा और वैकेंसी के रिगार्डिंग उनको जो है चयनित किया जाएगा।
अब दोस्तों यहाँ पे ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी, बाकी जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन सबको मैंने यहाँ पे कवर कर लिया है। सिलेबस के रिगार्डिंग दोस्तों सेम सिलेबस है, SSC पैटर्न है, बाकी आपका जो सिलेबस रहेगा वो यहाँ पे सिलेबस रहेगा। अब फॉर्म को कैसे फिलअप करना है उसके रिगार्डिंग उसके रिगार्डिंग मैं जो है सेपरेट वीडियो लेके आने वाला हूँ। तो आप जो है दस तारीख का इंतजार कीजिए, जब इसका लिंक जो है एक्टिव हो जाएगा तब मैं आपको बता दूंगा फॉर्म को कैसे step by step fill up करना है। बाकी दोस्तों और भी आप हमारे चैनल में वैकेंसीज देख सकते हैं, कैसे फॉर्म फिलअप करना है, कैसे एग्जाम की तैयारी करना है, सारी इन्फॉर्मेशन जो आपको यहाँ पे मिलती है। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening.